So hello everyone, good evening, कैसे हो आप सभी लोग? Welcome to GATE Adda247, this is Rehan Ahmed. चलिए आज हम लोग यहाँ पर प्रोसीड करेंगे हमारे पास वेल्डेड कनेक्शन के बारे में। आज हम लोग यहाँ पर डिजाइन ऑफ वेल्डेड कनेक्शन के बारे में हम यहाँ पर आगे बढ़ेंगे, ठीक है। लास्ट क्लास में मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया था कि हम यहाँ पर इंट्रोडक्शन के बारे में बताया था, वहां पर हमने कंपैरिजन किया था कि हमारे पास जो हमारे पास ये वेल्डेड कनेक्शन है और उसको मैंने कंपेयर करके देखा था किसके साथ, हमारे पास बोल्टेड कनेक्शन के साथ। तो वहां पर हमने देखा था कि हमारे पास कौन सा कनेक्शन हमारे पास बेटर है, किसको हमें यूज करना चाहिए, कौन कौन सी हमारे पास कंडीशन है जिसको हमें ध्यान रखना चाहिए, ये सभी चीजों के बारे में लास्ट क्लास में हमने वहां पर डिस्कस किया था, ठीक है। चलिए सभी लोग एक बार यहाँ पर सेशन को बहुत बढ़िया लेवल पे एक बार शेयर कर दीजिएगा। आज हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं क्या, आज हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं सबसे पहले यहाँ पर हमारे पास टाइप ऑफ डिजाइन जो आएगा हमारे पास, जिसमें सबसे पहले आता है हमारे पास कौन सा, दैट इज वेल्डेड कनेक्शन के बारे में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं, ठीक है। कल मैंने आप लोग के साथ टाइप्स ऑफ वेल्डेड कनेक्शन के बारे में डिस्कस किया था, तो वहां पर मैंने आप लोग को अलग अलग टाइप्स के आपको यहाँ पर मैंने वेल्ड के बारे में बताया था। सबसे पहला जो था हमारे पास वो क्या था, सबसे पहला था हमारे पास दैट इज हमारे पास बट वेल्ड के बारे में हमने यहाँ पर समझा था कि what do what do mean by butt weld, ठीक है। बट वेल्ड हम यहाँ पर किस वे से हम डिजाइन करते हैं उसके बारे में हमने यहाँ पर देखा था, ठीक है। तो आज की जो टॉपिक रहेगी उसके मैं सबसे पहले हम यहाँ पर प्रोसीड करेंगे किसके साथ हमारे पास कि जो बट वेल्ड जो हमने यहाँ पर types of butt weld, types of welding के बारे में जो हमने बात किया था, इसमें हम यहाँ पर सबसे पहले अगर बात करेंगे तो हम यहाँ पर देखेंगे कि हमारे पास बट वेल्ड की डिजाइनिंग हम यहाँ पर किस वे से कर सकते हैं, ठीक है। बट वेल्ड की डिजाइनिंग हम यहाँ पर किस वे से प्रोसीड करते हैं उसके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। चलिए तो यहाँ पर सभी लोग टॉपिक डालेंगे, टॉपिक डालेंगे यहाँ पर that is design of design of butt weld, that is design of butt weld, ठीक है। बट वेल्ड के बारे में हम यहाँ पर सबसे पहले क्या करेंगे, हम यहाँ पर डिजाइनिंग के बारे में हम यहाँ पर समझेंगे। तो लास्ट क्लास में मैंने आप लोग को यहाँ पर अगर बात करूं तो मैंने आप लोग को डायग्राम से भी बना के दिखाया था। मैं बोल रहा हूँ जैसे मान लीजिए हमारे पास दो प्लेट्स हैं, इसका अगर मैं फ्रंट व्यू अगर मैं शो कर रहा हूँ, इसका अगर मैं यहाँ पर फ्रंट व्यू क्या कर रहा हूँ, अगर मैं यहाँ पर शो कर रहा हूँ, तो यहाँ पर अगर मुझे इसको ज्वाइन करवाना है, ठीक है, मैं बोल रहा हूँ हमारे पास ये क्या है, हमारे पास दो प्लेट्स है हमारे पास, this is plate number one and this is plate number two, है ना। मैं कहाँ से देख रहा हूँ इसको, मैं इसका यहाँ पर फ्रंट व्यू में यहाँ पर देख रहा हूँ, मैं यहाँ पर प्लेट से क्या देख रहा हूँ, मैं यहाँ पर फ्रंट व्यू में यहाँ पर देख रहा हूँ। तो मैं बोल रहा हूँ हमारे पास ये दो प्लेट्स को मुझे यहाँ पर ज्वाइन करवाना है, तो दोनों प्लेट के बीच में क्या कर दूंगा मैं यहाँ पर वेल्डिंग में यहाँ पर प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। मैं यहाँ पर क्या कर दूंगा, मैं यहाँ पर वेल्डिंग में यहाँ पर प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। वेल्डिंग कैसे प्रोवाइड करना है, एक छोटा सा मैं यहाँ पर पीस ऑफ स्टील में लेके आऊंगा, उसको बीच में रख के क्या करूंगा, वहां पर मैं इलेक्ट्रोड आर्क से मैं क्या कर दूंगा, वहां पर मेल्टिंग में वहां पर प्रोवाइड करूंगा। तो उससे क्या होगा, हमारे पास कुछ पोर्शन हमारे पास फर्स्ट वाली स्टील का हमारे पास मेल्ट होगा, कुछ पोर्शन हमारे पास सेकंड वाली स्टील का मेल्ट होगा, और जो हमने यहाँ पर एक्स्ट्रा हमने यहाँ पर जो छोटा सा टुकड़ा हमने जो लिया था ये तीनों का हमारे पास मेल्टिंग क्या होगा, हमारे पास आपस में उन लोग ज्वाइन करेंगे, जिसके कारण ये दो प्लेट्स क्या होगी हमारे पास, ये ज्वाइन कर जाएगी, ठीक है। इसका अगर मैं प्लान व्यू के बारे में बात करूं तो प्लान व्यू कैसा दिखेगा हमें, प्लान व्यू के बारे में बात कर रहा हूं तो प्लान व्यू हमें यहाँ पर इस वजह से देखने को मिलेगा। प्लान व्यू के बारे में बात कर रहा हूं तो हमें यहाँ पर इस वजह से प्लान व्यू हमें यहाँ पर देखने को मिलेगा किसका, दैट इज बट वेल्ड का, ठीक है, दैट इज बट वेल्ड का हमें यहाँ पर इस वजह से प्लान व्यू क्या होगा हमें यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो ये दो प्लेट्स हैं, दोनों प्लेट्स को क्या किया मैंने यहाँ पर, मैंने यहाँ पर दोनों प्लेट्स के बीच में क्या किया, मैंने यहाँ पर वेल्डिंग मैंने यहाँ पर प्रोवाइड कर दी। This is what, this is known as हमारे पास दैट इज टॉप व्यू. ये क्या है हमारे पास, this is the top view. हमने यहाँ पर दो प्लेट्स को रखा, this is plate number one और ये क्या हमारे पास, this is plate number two. और यहाँ पर दोनों प्लेट्स के बीच में क्या किया हमने, यहाँ पर वेल्डिंग हमने यहाँ पर प्रोवाइड कर दिया, ठीक है, वेल्डिंग हमने यहाँ पर प्रोवाइड कर दी। अब यहाँ पर क्या करेंगे, डिजाइन के बारे में बात करें, मतलब हम यहाँ पर समझेंगे कि जो हमने यहाँ पर वेल्डिंग जो की है, ये वेल्डिंग की स्ट्रेंथ हमारे पास कितनी है उसके बारे में हम यहाँ पर बात करने वाले रहेंगे, ठीक है। हमने यहाँ पर वेल्डिंग जो प्रोवाइड की है, इस वेल्डिंग के हमारे पास स्ट्रेंथ क्या होगी उसको हम यहाँ पर समझेंगे, ठीक है, उसको हम यहाँ पर समझेंगे, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं कि हमें यहाँ पर कौन कौन से कौन कौन से हमें यहाँ पर आ, यहाँ पर टर्मिनोलॉजी को हमें यहाँ पर याद रखना पड़ेगा, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर बात करूं, इसको सभी लोग यहाँ पर ड्रॉ कर लीजिए, ये दो डायग्राम जो है हमारे पास, सभी को आप लोग यहाँ पर ड्रॉ कर लीजिएगा। अब यहाँ पर बट वेल्डिंग के बारे में बात कर रहा हूं तो हमारे पास अलग अलग टाइप की हमारे पास क्या होती है, यहाँ पर बट वेल्डिंग आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, ठीक है। बट वेल्डिंग के बारे में बात कर रहा हूं तो यहाँ पर आपको डिफरेंट टाइप्स ऑफ आपको यहाँ पर बट वेल्डिंग आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो मैं बोल रहा हूँ यहाँ पर टाइप्स ऑफ बट वेल्ड के बारे में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं, टाइप्स ऑफ बट वेल्ड के बारे में हम यहाँ पर बात करने वाले रहेंगे, ठीक है। टाइप्स ऑफ बट वेल्ड के बारे में बात कर रहा हूं तो हमारे पास क्या होगा, यहाँ पर आपके पास डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के आपको बट वेल्डिंग आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा डिपेंडिंग अपॉन द शेप. सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो सबसे पहला आता है हमारे पास that is square butt weld आता है हमारे पास, ठीक है। सबसे पहले क्या आता है हमारे पास, that is square butt weld आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। मीनिंग क्या है हमारे पास कि मैं बोल रहा हूँ हमारे पास ये जो दो प्लेट्स जो हैं, ये जो हमारे पास दो प्लेट्स जो हैं, ये जो हमारे पास दो प्लेट्स हैं, इनके बीच में क्या करना है, मुझे यहाँ पर वेल्डिंग करनी है। इनके बीच में क्या करना है, मुझे यहाँ पर वेल्डिंग करनी है। तो आप देख सकते हो जो शेप जो दिख रहा है हमें यहाँ पर, ये जो शेप जो दिख रहा है जहां पर मुझे वेल्डिंग करनी है, जो गैप हमें यहाँ पर जो देख रहा है, ये गैप कौन से शेप का दिख रहा है मुझे यहाँ पर, स्क्वायर शेप का मुझे यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ये जो हमें यहाँ पर जो गैप जो देखने को मिल रहा है हमारे पास, वो हमारे पास जो शेप जो है वो कैसा देखने को मिल रहा है हमें, स्क्वायर हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। आ, सर प्रॉब्लम कराई क्या नहीं, अभी तक प्रॉब्लम में नहीं है, अभी हम यहाँ पर वेल्डिंग का एक ही सेशन लिए, उसमें हमने इंट्रोडक्शन हमने यहाँ पर बस पढ़ा था, ठीक है। सेकंड में यहाँ पर बात करूँ, सेकंड हमारे पास टाइप्स के बारे में बात करूंगा तो हमारे पास क्या होगा, that is single single U V J weld J butt weld आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। मतलब इसका मीनिंग क्या है हमारे पास, इसका मीनिंग ये है कि हमारे पास ये जो दो प्लेट्स जो हैं, ये जो हमारे पास दो प्लेट्स जो हैं, अब यहाँ पर आप लोग समझिएगा, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं बात करूं हमारे पास जो दो प्लेट्स जो रहेंगी हमारे पास, ये जो हमारे पास दो प्लेट्स जो रहेंगी, हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, हमें यहाँ पर इसका एज प्रिपरेशन हमें यहाँ पर करना पड़ता है, ठीक है। वेल्डिंग करने से पहले हम क्या करेंगे, इसमें हम यहाँ पर एज प्रिपरेशन हम यहाँ पर करेंगे। अब एज प्रिपरेशन क्या होता है हमारे पास, एज प्रिपरेशन ये होता है कि हमारे पास जैसे मान लीजिए हमारे पास क्या है, अगर मैं बात करूं हमारे पास ये क्या दिख रहा है आपको, यहाँ पर मैं बोल रहा हूँ दो प्लेट्स है हमारे पास, ठीक है। This is plate number one और ये क्या हमारे पास, this is plate number two आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। मैं बोल रहा हूँ एज प्रिपरेशन मतलब मान लीजिए मैं यहाँ पर सिंगल, अगर मैं यहाँ पर यू, अगर मैं यहाँ पर बट वेल्ड प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो मैं क्या बोल रहा हूँ यहाँ पर, मैं बोल रहा हूँ कि हम लोग क्या करेंगे इसमें, हम लोग यहाँ पर बेसिकली क्या करते हैं, अरे यार हम लोग यहाँ पर बेसिकली क्या करेंगे, मैं बोल रहा हूँ जो पहली जो प्लेट थी, अगर मैं यहाँ पर सिंगल यू के बारे में बात करूँ अगर, ठीक है, सिंगल अगर मैं यहाँ पर यू के बारे में बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पर इसका क्या करेंगे, हम यहाँ पर ऊपर से क्या कर देंगे, हम यहाँ पर इसमें थोड़ा सा क्या करेंगे, हम यहाँ पर एज प्रिपरेशन हम यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। हम यहाँ पर क्या करेंगे, ऊपर से यहाँ पर क्या करें, एज प्रिपरेशन कर रहे हैं, मतलब यहाँ पर हमने इसका जो हमारे पास जो एजेस थे, जो एजेस थे हमारे पास दोनों प्लेट को, उसको हम क्या करेंगे, उसको थोड़ा सा घिस के क्या करेंगे, हम यहाँ पर यू शेप हम यहाँ पर प्रोवाइड कर रहे हैं। अगर मैं यहाँ पर सिंगल यू बट वेल्ड अगर मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ, और इस यू जो शेप जो आया है हमारे पास, इसके ऊपर क्या किया मैंने यहाँ पर वेल्डिंग कर दी है, इसके ऊपर क्या किया मैंने यहाँ पर वेल्डिंग मैंने यहाँ पर प्रोवाइड कर दी। सिमिलरली अगर मैं बोल रहा हूँ हमारे पास ये कौन सा है, अगर हमारे पास सिंगल वी बट वेल्ड अगर होता तो मैं यहाँ पर वी शेप का क्या करता, मैं यहाँ पर एक ग्रूव मैंने यहाँ पर क्या करता, एज प्रिपरेशन करके एक ग्रूव मैं यहाँ पर बनाता, कौन से शेप का हमारे पास वी शेप का, और उसके ऊपर क्या करता मैं यहाँ पर वेल्डिंग कर देता। मैं बोल रहा हूँ अगर हमारे पास जे शेप का होता, अगर हमारे पास क्या होता है यहाँ पर अगर जे शेप का होता, ठीक है, तो मैं क्या बोल रहा हूँ कि हम लोग बेसिकली क्या करेंगे यहाँ पर, बेसिकली क्या करेंगे कि हमारे पास ये जो हमारे पास दो प्लेट्स जो थी, ये जो हमारे पास दो प्लेट्स जो थी, इसमें हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम एक जे शेप का क्या करेंगे, हम यहाँ पर एक पैटर्न बना देंगे, जे शेप का हम यहाँ पर एक पैटर्न बना देंगे, और उसके ऊपर क्या करेंगे हम यहाँ पर, उसके ऊपर हम यहाँ पर वेल्डिंग कर देंगे, उसके ऊपर क्या करेंगे हम यहाँ पर वेल्डिंग हम यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे। उसके ऊपर मैंने बोला उसके ऊपर हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, वेल्डिंग हम यहाँ पर प्रोवाइड कर रहे हैं। अगर वी शेप का होता तो हम यहाँ पर इस वे से हम क्या करते हैं, यहाँ पर वी शेप क्या करते हैं हम यहाँ पर बनाते और उसके ऊपर क्या करते हैं हम यहाँ पर वेल्डिंग हम यहाँ पर प्रोवाइड करते हैं। तो ऐसी में क्या बोल रहा हूँ, हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के हमारे पास क्या होते हैं, बट वेल्डिंग के हमारे पास शेप्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। डिफरेंट डिफरेंट अगर मैं बात करूँ हमारे पास बट वेल्डिंग के हमें यहाँ पर शेप्स आपको देखने को मिलेंगे। थर्ड अगर मैं यहाँ पर शेप के बारे में बात करूँ तो थर्ड शेप कौन सा है हमारे पास, थर्ड अगर मैं यहाँ पर शेप के बारे में बात करूँ तो आता है हमारे पास that is double Double U V J butt weld, double U V J butt weld आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो मैं बोल रहा हूँ हमारे पास यहाँ पर आप लोग समझिएगा, अगर मैं यहाँ पर बात करूँ that is <clears throat> मैं यहाँ पर डबल यू के बारे में बात करूँ, ठीक है, अगर मैं यहाँ पर डबल यू शेप के बारे में बात कर रहा हूँ तो मैं क्या बोल रहा हूँ, हमारे पास ये जो दो प्लेट्स हैं, ये जो हमारे पास दो प्लेट्स हैं, ठीक है, ये जो हमारे पास दो प्लेट्स जो होंगी, हम क्या कर रहे हैं, ऊपर से भी हम यहाँ पर यू शेप बना रहे हैं और हम यहाँ पर नीचे से भी क्या करेंगे, हम यहाँ पर यू शेप क्या करेंगे, हम यहाँ पर प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। एज प्रिपरेशन करके हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, ग्रूव्स हम यहाँ पर बनाते हैं और यहाँ पर दोनों साइड बना रहे हैं, ऊपर भी बना रहे हैं और हम यहाँ पर नीचे भी बना रहे हैं। सिमिलरली अगर मैं यहाँ पर डबल वी शेप के बारे में बात कर रहा हूँ, अगर मैं यहाँ पर डबल वी शेप के बारे में बात कर रहा हूँ तो मैं क्या बोल रहा हूँ, हमारे पास दो प्लेट्स हैं, ये हमारे पास क्या है, दो प्लेट्स हैं। मैंने क्या किया, ऊपर से भी मैंने यहाँ पर वी शेप बनाया और नीचे से भी क्या किया, मैंने यहाँ पर वी शेप मैंने यहाँ पर प्रोवाइड किया, ठीक है। तो उसके ऊपर क्या करूंगा मैं, मैं इसके ऊपर क्या कर दूंगा, वेल्डिंग में यहाँ पर प्रोवाइड करूंगा। अगर डबल जे शेप के बारे में बात करें तो ऊपर से भी हमारे पास जे बनेगा और हमारे पास नीचे से भी क्या बनेगा, हमारे पास इन्वर्टेड आपको यहाँ पर जे आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है, इन्वर्टेड आपको यहाँ पर जे आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो जैसे ही ग्रुप बना इसके ऊपर क्या कर देंगे हम यहाँ पर वेल्डिंग हम यहाँ पर प्रोवाइड कर देंगे दोनों साइड से। डबल शेप जब भी हम प्रोवाइड करते हैं तो मैंने क्या बोला, हमारे पास दोनों साइड से हम क्या करेंगे, यहाँ पर दोनों साइड से हम क्या करेंगे, यहाँ पर वेल्डिंग हम यहाँ पर प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। हम यहाँ पर दोनों साइड से क्या करेंगे, हम यहाँ पर दोनों साइड से हम यहाँ पर वेल्डिंग क्या करेंगे, हम यहाँ पर प्रोवाइड कर देंगे। सभी को क्लियर है यहाँ तक? सभी को यहाँ तक क्लियर है? बेसिक और अबाउट हमारे पास जो बट वेल्ड के बारे में हम जो बात कर रहे हैं, यहाँ पर मैंने आपसे शेप के बारे में बात किया, ठीक है। ये जो आएगा हमारे पास वेल्डिंग का हमारे पास जो शेप जो होगा उसके बारे में हमने यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट शेप्स के बारे में क्या किया, हमने यहाँ पर बात की। यहाँ तक सभी को क्लियर है? सभी लोग यहाँ पर मुझे कमेंट करके बताएंगे, सभी लोग यहाँ पर मुझे कमेंट करके बताएंगे आप सभी लोग को ये चीज क्लियर है क्या? सभी लोग को यहाँ तक समझ में आया? सभी लोग को यहाँ तक समझ में आया? ये हमारे पास जो डिफरेंट डिफरेंट शेप्स के बारे में यहाँ पर मैं जो बात कर रहा हूँ, सभी लोग को यहाँ तक क्लियर है क्या? चलिए अब क्या करेंगे, हम यहाँ पर डिजाइन स्ट्रेंथ के बारे में समझेंगे, ठीक है। यहाँ पर मैं क्या बोल रहा हूं, हम यहाँ पर डिजाइन स्ट्रेंथ के बारे में हम यहाँ पर समझेंगे, डिजाइन स्ट्रेंथ के बारे में हम यहाँ पर समझेंगे। डिजाइन स्ट्रेंथ से थोड़ा सा पहले यहाँ पर एक चीज और मैं यहाँ पर पढ़ाना चाहूंगा, वो क्या है हमारे पास, सबसे पहले दो टर्म के बारे में मैं यहाँ पर आप लोग को बताना चाहूंगा। सबसे पहले क्या है हमारे पास, सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो हमारे पास एक टर्म आता है जिसको हम बोलते हैं that is called as effective thickness of the weld. ये आता है हमारे पास that is effective thickness of the weld के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। Effective thickness of the weld के बारे में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो मैं क्या बोल रहा हूँ, हमारे पास कि ये जो दो प्लेट्स हैं, ये जो हमारे पास, ये जो हमारे पास दो प्लेट्स जो हैं, मैं यहाँ पर बोल रहा हूं अगर मैं यहाँ पर सिंगल साइड अगर मैं यहाँ पर वेल्डिंग कर रहा हूँ, ठीक है, मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ कि हमारे पास ये जो दो प्लेट्स हैं, अगर मैं इसमें सिंगल साइड क्या किया, अगर मैं यहाँ पर वेल्डिंग प्रोवाइड कर रहा हूँ, ठीक है, मैं बोल रहा हूँ हमारे पास ये दो प्लेट्स हैं, this is plate number one and this is plate number two. अगर मैं यहाँ पर सिंगल साइड अगर मैं यहाँ पर सिंगल साइड अगर मैं यहाँ पर वेल्डिंग अगर मैं यहाँ पर प्रोवाइड करूँ, ठीक है, मैं सिर्फ एक ही साइड से क्या किया, मैं यहाँ पर वेल्डिंग क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो क्या होगा हमारे पास ये वेल्ड जो है हमारे पास ये पूरी थिकनेस है ना, थिकनेस कौन सी है हमारे पास, मैं बोल रहा हूँ दिस इज टी वन और ये क्या हमारे पास दिस इज टी टू. मैं बोल रहा हूँ हमारे पास ये जो वेल्डिंग जो है ये पूरी थिकनेस को क्या कर पाएगा हमारे पास, ये कवर नहीं कर पाएगा, ठीक है। वेल्डिंग जो है हमारे पास, ये जो हमारे पास प्लेट्स जो हम यहाँ पर लिए, ठीक है, प्लेट्स हमने यहाँ पर जो लिया है, इसका अगर मैं बात करूँ हमारे पास, तो ये पूरी थिकनेस को यहाँ पर क्या कर पाएगा हमारे पास, कवर नहीं कर पाएगा। इसको और आसान बनाने के लिए लेट्स सपोज मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ कि अगर मैं दोनों की थिकनेस अगर मैं सेम लिया, अगर मैं यहाँ पर एक ही साइड है ना, वन साइड अगर मैं यहाँ पर वेल्डिंग कर रहा हूँ, वन साइड अगर मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, पेनिट्रेशन अगर मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ, सिंगल साइड पेनिट्रेशन अगर मैं यहाँ पर प्रोवाइड किया, या फिर मैं बोल सकता हूँ इसको क्या, और मैं इस टर्म को बोल सकता हूँ, ठीक है, वन साइड की जगह मैं इसको यहाँ पर सिंगल साइड भी मैं यहाँ पर बोल सकता हूँ, ठीक है, मैं यहाँ पर इसको वन साइड की जगह मैं यहाँ पर इसको सिंगल साइड पेनिट्रेशन भी बोल सकता हूँ, या फिर मैं इसको बोल सकता हूँ that is partial partial penetration भी मैं यहाँ पर कह सकता हूँ, पार्शियल पेनिट्रेशन भी मैं यहाँ पर कह सकता हूँ। तो मैं बोल रहा हूँ हमारे पास सिंगल साइड वेल्डिंग अगर मैं यहाँ पर प्रोवाइड कर रहा हूँ तो उसको हम क्या बोलते हैं, that is known as single side penetration या फिर पार्शियल पेनिट्रेशन के बारे में बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर हमारे पास जो इफेक्टिव जो थिकनेस होगी हमारे पास वेल्ड की, ठीक है, मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ हमारे पास ये जो वेल्ड जो है ये जितनी थिकनेस पे हमारे पास एक्ट कर रहा है, इसको हम क्या बोल रहे हैं, दैट इज नोन एज हमारे पास इफेक्टिव थिकनेस। इसको हम क्या बोल रहे हैं, दैट इज नोन एज हमारे पास इफेक्टिव थिकनेस के बारे में हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। मैं बोल रहा हूँ हमारे पास ये जो वेल्डिंग जो है वो पूरे हमारे पास क्या कर सकता है, पूरे प्लेट में यहाँ पर पेनिट्रेट नहीं करेगा। अगर मैं इसको सिंगल साइड से अगर मैं यहाँ पर वेल्डिंग कर रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ हमारे पास ये जो इफेक्टिव थिकनेस जो होगा हमारे पास वेल्ड का, ये जो हमारे पास इफेक्टिव थिकनेस जो होगा, इसकी वैल्यू हम यहाँ पर कितनी ले लेंगे, इसकी वैल्यू हम ले लेंगे that is five by eight times of T minimum. इसकी वैल्यू हम यहाँ पर कंसिडर करते हैं हमारे पास that is five by eight upon T minimum हम क्या करेंगे यहाँ पर हम कंसिडर कर लेंगे। एंड दिस इज अगर मैं बात करूँ हमारे पास ये वाला जो हमारे पास ये जो है हमारे पास दैट इज ये जो क्लॉज जो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है that is effective thickness of weld के बारे में बात कर रहा हूँ। तो ये जो वैल्यू जो आ रही है हमारे पास five by eight times of T minimum, ये हमारे पास बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप सभी लोग यहाँ पर याद रखिएगा, इसको आप सभी लोग यहाँ पर याद रखिएगा। इफेक्टिव थिकनेस अगर आप सिंगल साइड से अगर आप वेल्डिंग प्रोवाइड कर रहे हो तो जो हमारे पास वेल्ड की जो थिकनेस होगी वो कितनी होगी, फाइव बाई एट टाइम्स ऑफ आपके पास यहाँ पर टी मिनिमम आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। इस केस में हमारे पास दोनों की थिकनेस सेम है तो यहाँ पर आप फाइव बाई एट टाइम्स ऑफ यहाँ पर आप कितना प्रोवाइड करोगे, दैट इज टी के बराबर आप यहाँ पर प्रोवाइड कर रहे हो, ठीक है, five by eight times of T के बराबर आप यहाँ पर प्रोवाइड कर रहे हैं। सभी को यहाँ तक क्लियर, किसी कोई डाउट तो नहीं है यहाँ तक?
सभी को यहाँ तक क्लियर है? आप विनीत मैं एक बार चेक करता हूँ ना, यहाँ पर जीमेल बहुत सारे स्टूडेंट का यहाँ पर आ, मेल आया हुआ है, एक बार मैं चेक कर लूंगा सारे मेल्स को। सेकंड अगर मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर, सेकंड अगर मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ अगर हमने यहाँ पर प्रोवाइड किया है, क्या हम यहाँ पर बोल रहे हैं कि अगर मैं यहाँ पर डबल पेनिट्रेशन अगर मैं यहाँ पर प्रोवाइड कर रहा हूँ, या फिर या फिर मैं बोल रहा हूँ हमारे पास फुल पेनिट्रेशन या फिर कंप्लीट पेनिट्रेशन मैं यहाँ पर प्रोवाइड कर रहा हूँ, ठीक है, कंप्लीट पेनिट्रेशन अगर हमने यहाँ पर प्रोवाइड किया, मीनिंग क्या है हमारे पास, मीनिंग ये है कि हमारे पास अगर मान लीजिए दो प्लेट्स हैं, ठीक है, मीनिंग ये है कि मान लीजिए हमारे पास ये क्या है, this are the two plates आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ये हमें यहाँ पर टू प्लेट्स आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। मैं बोल रहा हूँ यहाँ पर क्या करना है आपको, मैं बोल रहा हूँ ऊपर से भी हमने यहाँ पर वेल्डिंग प्रोवाइड किया है ना, वन साइड से हमने यहाँ पर वेल्डिंग प्रोवाइड किया। अब हमारे पास जितना भी हमारे पास थिकनेस बची है, हमने क्या किया यहाँ पर नीचे से भी क्या किया, हमने यहाँ पर वेल्डिंग प्रोवाइड कर दी। हमने यहाँ पर नीचे से भी क्या किया, हमने यहाँ पर वेल्डिंग हमने यहाँ पर प्रोवाइड कर दी। तो मैंने वेल्डिंग यहाँ पर मैंने क्या किया, बोथ साइड मैंने यहाँ पर प्रोवाइड किया, बोथ साइड वेल्डिंग क्या किया मैंने यहाँ पर प्रोवाइड किया, बोथ साइड वेल्डिंग क्या किया हमने यहाँ पर प्रोवाइड किया। तो अगर मैं यहाँ पर इफेक्टिव थिकनेस के बारे में बात कर रहा हूँ, ठीक है, अगर मैं यहाँ पर effective thickness of the weld के बारे में अगर मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ हमारे पास ये जो थिकनेस जो आ रही है हमारे पास इफेक्टिव थिकनेस जो आ रही है, ये किसके बराबर हो जाएगी हमारे पास, हमारे पास इफेक्टिव थिकनेस की जो वैल्यू जो आएगी हमारे पास, ये हमारे पास किसके बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, कोई भी मुझे कमेंट करके बता सकता है क्या? अगर मैं यहाँ पर कंप्लीट पेनिट्रेशन के बारे में बात कर रहा हूं तो क्या कोई भी मुझे यहाँ पर बता सकता है कि हमारे पास इफेक्टिव थिकनेस की वैल्यू किसके बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी? इफेक्टिव थिकनेस की वैल्यू यहाँ पर किसके बराबर आपको देखने को मिलेगी? Can anyone tell me? TE की वैल्यू कितनी ले लूंगा मैं यहाँ पर, टीई की वैल्यू मैं यहाँ पर कितनी कंसिडर कर लूंगा, कोई बता सकता है मुझे? टीई की वैल्यू हम यहाँ पर कितनी कंसिडर करेंगे, can anyone tell me? TE की वैल्यू यहाँ पर कितनी आएगी, इसकी वैल्यू कितनी आएगी हमारे पास, टीई की वैल्यू कितनी आएगी हमारे पास, ये आएगी हमारे पास, दैट इज टीई की वैल्यू आएगी हमारे पास टोटल हमारे पास थिकनेस ऑफ द प्लेट्स के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, total thickness of the plates के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। वेरी गुड, टी मिनिमम के बराबर हम यहाँ पर क्या करेंगे, कंसीडर हम यहाँ पर कर लेंगे। बहुत बढ़िया, ठीक है, वेरी गुड, है ना। आप लोग जितने भी स्टूडेंट हो यहाँ पर बहुत ज्यादा मेरे फेवरेट हो, सब लोग के मैं कुछ भी क्वेश्चन पूछता हूँ सभी लोग यहाँ पर मुझे बहुत ही अच्छे लेवल पे यहाँ पर रिस्पॉन्ड करते हैं। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो यहाँ पर टीई के बारे में बात करूँ तो इसकी वैल्यू कितनी आ रही है हमारे पास, थिकनेस के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पर बात करेंगे किस बारे में, नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे दैट इज सेकंड, अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो हमारे पास थिकनेस के बारे में बात कर लिए। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे that is length of the weld के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। Length of the length of the वेल्ड के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। तो लेंथ ऑफ द वेल्ड हमें कैसे पता चला, हम यहाँ पर प्लान व्यू देखे, दोनों प्लेट्स का हमने क्या किया, यहाँ पर हमने प्लान व्यू हमने यहाँ पर देखा, दोनों प्लेट्स का हमने यहाँ पर प्लान व्यू हमने यहाँ पर देखा। मैं बोल रहा हूँ ये हमारे पास प्लेट की थिकनेस है कितनी हमारे पास, ये जो हमारे पास विड्थ है प्लेट की, उसको मैंने यहाँ पर बी से हमारे पास रिप्रेजेंट किया और प्लान व्यू में हमने पूरी लेंथ पे क्या किया, हमने यहाँ पर वेल्डिंग हमने यहाँ पर प्रोवाइड करी। तो ये जो पूरी जो लेंथ आ रही है हमारे पास, ये जो पूरी जो लेंथ आ रही है हमारे पास, ये किसके बराबर आपको देखने को मिल रही है, हमें यहाँ पर विड्थ ऑफ द प्लेट के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिली। यहाँ पर आपको विड्थ ऑफ द प्लेट के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिली हमारे पास, दैट इज पूरी की पूरी लेंथ के बारे में अगर मैं यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ तो ठीक है। सभी लोग मैं यहाँ पर जो भी चीज बोल रहा हूँ इसको आप सभी लोग बहुत ज्यादा अच्छे लेवल पे आप यहाँ पर समझेंगे, क्योंकि मैं इसके बाद एक क्वेश्चन आपको दूंगा और वो क्वेश्चन आपको वहां पर क्या करना है, आपको सॉल्व करके बताना है, उसका परफेक्ट आंसर कितना आएगा, ठीक है। तो सभी लोग मैं यहाँ पर जो भी चीज बता रहा हूँ उसको बहुत अच्छे लेवल पे आप लोग नोट डाउन करिएगा, जो भी चीज मैं आप लोग को बोल रहा हूँ उसको बहुत अच्छे लेवल पे समझिएगा, क्योंकि जब मैं क्वेश्चन दूंगा तो वो क्वेश्चन आप लोग से वहां पर बनने चाहिए, ठीक है, वो क्वेश्चन आप लोग से वहां पर बनने चाहिए। तो ये क्या बोल रहा हूँ हमारे पास, ये क्या हमारे पास, दिस इज द लेंथ आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ये क्या हो रहा है हमारे पास, दिस इज द लेंथ आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर हमने लेंथ के बारे में हमने यहाँ पर बात कर ली, ठीक है, लेंथ के बारे में हमने यहाँ पर बात कर ली। अब यहाँ पर समझेंगे, फाइनली हम आते हैं किसमें, दैट इज डिजाइन स्ट्रेंथ के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। फाइनली हम यहाँ पर design strength of design strength of butt weld के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। Design strength of butt weld के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम यहाँ पर दो टाइप की स्ट्रेंथ के बारे में हम यहाँ पर समझेंगे। सबसे पहले क्या हमारे पास, हम यहाँ पर बट वेल्ड की हम यहाँ पर टेंसाइल स्ट्रेंथ के बारे में हम यहाँ पर समझेंगे। मैं बोल रहा हूँ हमारे पास टेंसाइल स्ट्रेंथ या फिर कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, या फिर मैं बोल सकता हूँ हमारे पास जो एक्सियल, अगर मैं वहां पर बात करूँ, ठीक है, मैं बोल रहा हूँ हमारे पास द एक्सियल कैपेसिटी ऑफ, मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ हमारे पास axial capacity of axial capacity of butt weld के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। Axial capacity of butt weld के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। सेकंड मैं बोल रहा हूँ हमारे पास, हम यहाँ पर shear capacity of shear capacity of butt weld के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। Shear capacity of butt weld के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले रहेंगे, ठीक है। एक्सियल कैपेसिटी और हम यहाँ पर बात करेंगे दैट इज शियर कैपेसिटी के बारे में हम यहाँ पर बात करें। मतलब मैं बोल रहा हूँ अगर मैं यहाँ पर उसको एक्सियल एक्सियल फोर्स अगर मैं लगा रहा हूँ तो वेल्ड की हमारे पास कितनी स्ट्रेंथ है, ठीक है। मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ हम यहाँ पर अगर इसमें एक्सियल फोर्स अगर मैं लगाऊंगा यहाँ पर, ठीक है, अगर मैं यहाँ पर दोनों प्लेट्स में अगर मैं यहाँ पर एक्सियल फोर्स अगर मैं लगा रहा हूँ तो दोनों प्लेट्स को सेपरेट हमारे पास होने से कौन रोक रहा है हमारे पास, ये वाला वेल्ड रोकेगा। कौन सा वेल्ड हमारे पास, बट वेल्ड। तो हमें यहाँ पर चेक करना पड़ेगा कि बट वेल्ड की हमारे पास स्ट्रेंथ कितनी है, उसके बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ हमारे पास कि जो एक्सियल कैपेसिटी जो होगी बट वेल्ड की और जो शियर कैपेसिटी होगी, दोनों को हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम यहाँ पर फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले क्या आ रहा है हमारे पास, सबसे पहले अगर मैं यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ, सबसे पहले अगर मैं यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ, सबसे पहले अगर मैं यहाँ पर डिस्कस करूँ तो हमारे पास क्या आ रहा है यहाँ पर, सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे क्या एक्सियल कैपेसिटी के बारे में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। किसकी हमारे पास, that is butt weld की। किसकी हमारे पास, that is butt weld की। हम यहाँ पर एक्सियल कैपेसिटी के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले लिखेंगे that is axial capacity of butt weld, axial capacity of butt weld हम यहाँ पर चेक करेंगे। तो अगर मैं एक्सियल कैपेसिटी के बारे में बात कर रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैं एक्सियल कैपेसिटी के बारे में बात कर रहा हूँ हमारे पास किसकी, that is, या फिर अगर मैं design strength in axial compression या फिर एक्सियल टेंशन में यहाँ पर बोल रहा हूँ तो इसको मैं यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा हूँ that is T D W से। टी डी डब्ल्यू क्या हमारे पास, डी यहाँ पर अगर बात करूँ तो ये क्या हमारे पास, this is the design strength. कौन सी डिजाइन स्ट्रेंथ हमारे पास, टी मतलब टेंसाइल स्ट्रेंथ, ठीक है, और डब्ल्यू क्या रिप्रेजेंट कर रहा है हमारे पास, वेल्ड। तो ये बोल रहा है हमारे पास that is design tensile strength of the weld, ठीक है। और ये क्या हमारे पास, this is a force, ये क्या आ रहा है हमारे पास, this is a force आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। स्ट्रेंथ मतलब हम यहाँ पर डिस्कस करना चाहते हैं क्या, हम यहाँ पर बात करें हमारे पास फोर्स के बारे में, ठीक है। मैं बोल रहा हूँ हमारे पास इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, ये हो जाएगी that is permissible, ये हो जाएगा हमारे पास that is permissible axial strength, ये होगा हमारे पास that is permissible axial strength into कितना होगा हमारे पास, इनटू होगा हमारे पास that is effective area of the weld, ये हो जाएगा हमारे पास that is effective area area of the weld आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, effective area of the weld आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो मैं बोल रहा हूँ हमारे पास टी डी डब्ल्यू को अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो परमिसिबल एक्सियल स्ट्रेंथ, इसकी वैल्यू हमारे पास I S eight hundred two thousand seven ने यहाँ पर कितनी देके रखी है, तो परमिसिबल एक्सियल, अगर मैं सिर्फ एक्सियल स्ट्रेंथ के बारे में बात करूँ तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, एक्सियल स्ट्रेंथ के बारे में बात करूँ तो इसकी वैल्यू हो जाएगी हमारे पास that is F Y W से क्या कर रहा हूँ मैं यहाँ पर इसको रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पर इसको किससे रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर इसको रिप्रेजेंट कर रहा हूँ that is F Y W से क्या रिप्रेजेंट कर रहा हूँ हमारे पास, इसकी एक्सियल स्ट्रेंथ को क्या कर रहा हूँ मैं यहाँ पर इसको रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, ठीक है। जरूरी नहीं यहाँ पर डब्ल्यू आए, ठीक है, जरूरी नहीं हमारे पास डब्ल्यू आई, क्यों नहीं जरूरी है उसके बारे में भी आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। यहाँ पर मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ इसको एफ वाई से। एक्सियल स्ट्रेंथ हमारे पास वेल्ड या फिर प्लेट दोनों में से हमारे पास जिसकी भी हमारे पास यील्ड स्ट्रेंथ हमारे पास कम होगी उसको हम क्या करेंगे यहाँ पर हम कंसिडर करेंगे। परमिसिबल के बारे में बात करूँ हमारे पास, मतलब इसको फैक्टर ऑफ सेफ्टी से क्या करूंगा मैं यहाँ पर इसको डिवाइड कर दूंगा, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी हमारे पास that is gamma M W. Effective area कितना हो जाएगा हमारे पास वेल्ड का, ये हो जाएगा हमारे पास length of the weld into हमारे पास that is thickness, कौन सा हमारे पास that is effective thickness of the weld आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये क्या आ रहा है हमारे पास, this is the formula आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ये क्या आ रहा है हमारे पास, this is the formula आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है हमारे पास किसका, that is हमारे पास एक्सियल कैपेसिटी, या फिर अगर मैं बात कर सकता हूँ हमारे पास that is, इसको हम बोल सकते हैं that is design, design हमारे पास टेंसाइल या फिर कंप्रेसिव स्ट्रेंथ के बारे में बात कर रहा हूँ हमारे पास किसके, that is weld का डिजाइन हमारे पास टेंसाइल या फिर कंप्रेसिव स्ट्रेंथ के बारे में बात कर रहा हूँ। तो आप यहाँ पर इस वे से क्या कर सकते हो, आप इसको फाइंड आउट कर सकते हो, इस वे से क्या कर सकते हो, इसको आप यहाँ पर फाइंड आउट कर सकते हो। देखो जब मैं आप लोगों को बोल्टेड कनेक्शन जब मैं आप लोगों को पढ़ा रहा था, ठीक है, यहाँ पर समझिएगा आप सभी लोग, मैं बोल रहा हूँ कि जब मैं आप लोग को बोल्टेड कनेक्शन जब मैं आप लोग को पढ़ा रहा था तो हमारे पास यहाँ पर जब मैं वहां पर स्ट्रेंथ के बारे में बात कर रहा था बोल्टेड कनेक्शन में, जब मैं आप लोगों के साथ स्ट्रेंथ के बारे में बात कर रहा था, हमारे पास दैट इज जो भी स्ट्रेंथ थी हमारे पास, हमारे पास एक्सियल स्ट्रेंथ हो या फिर शियर सॉरी शियर स्ट्रेंथ हो या फिर बियरिंग स्ट्रेंथ हो, वहां पर आप लोग ध्यान दिए होंगे तो वहां पर मैं अल्टीमेट स्ट्रेंथ ऑफ हमारे पास बोल्ट ले रहा था, ठीक है, वहां पर मैं अल्टीमेट स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट ले रहा था। लेकिन अगर मैं यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर बट वेल्ड के बारे में बात करूं तो मैं यहाँ पर यील्ड स्ट्रेंथ लिया हूं, ठीक है। एफ वाई क्या रिप्रेजेंट कर रहा है हमारे पास, एफ वाई यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है, एफ वाई यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है that is the yield strength. Yield strength किसका हमारे पास, यील्ड स्ट्रेंथ हमारे पास या तो वेल्ड या फिर प्लेट, दोनों में से हमारे पास जिसका भी मिनिमम होगा, दोनों में से हमारे पास जिसका भी मिनिमम होगा उसके बारे में बात कर रहा हूं कि वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है हमारे पास, एफ वाई की वैल्यू क्या कर रहा है हमारे पास रिप्रेजेंट कर रहा है। मैं बोल रहा हूं हमारे पास यील्ड स्ट्रेंथ अगर हमारे पास प्लेट की कम रही तो भी क्या होगा हमारे पास फेलियर आएगा हमारे पास कनेक्शन में। अगर हमारे पास वेल्ड की हमारे पास यील्ड स्ट्रेंथ कम आई तो भी क्या होगा हमारे पास फेलियर आपको वहां पर देखने को मिलेगा। तो मैं बोल रहा हूँ हमारे पास एफ वाई की वैल्यू अगर मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ तो एफ वाई क्या हमारे पास, एफ वाई है हमारे पास that is the yield strength आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर जब अपन बोल्टेड कनेक्शन जब हम पढ़ रहे थे तो वहां पर हम हमेशा अल्टीमेट स्ट्रेंथ हम वहां पर कंसिडर कर रहे थे। हम हमेशा बोल्टेड कनेक्शन में, मैं वहां पर अगर मैं बात कर रहा हूं तो बोल्टेड कनेक्शन में हमेशा मैं आप लोगों के साथ डील किया था हमारे पास that is F U B upon root three gamma M B, ऐसे टाइप का हमारे पास फॉर्मूला था, into N N A N B, ठीक है, plus N S A S B. Bolted connection में जब भी हम यहाँ पर डील कर रहे थे तो मैं क्या बोल रहा हूँ हमारे पास वहां पर मैंने कौन सी स्ट्रेंथ लिया था, मैं वहां पर लिया था दैट इज अल्टीमेट स्ट्रेंथ, मैं वहां पर कंसिडर किया था किसका हमारे पास, दैट इज बोल्ट का। अल्टीमेट स्ट्रेंथ मैंने क्या किया था वहां पर मैंने बोल्ट का कंसिडर किया था। और यहां पर जब मैं वेल्डिंग के बारे में बात कर रहा हूं तो वेल्डिंग में क्या बोल रहा हूं, हम यहाँ पर यील्ड स्ट्रेंथ क्या किया हमने यहाँ पर कंसिडर किया, ठीक है। नहीं नहीं विनीत, ये हमारे पास पूरे एक्सियल के लिए देखो कंप्रेशन जनरली लगता नहीं है, प्लेट्स के बारे में बात करो हम उसको टेंशन के लिए चेक करते हैं, बट इन केस अगर मान लो कंप्रेशन भी अगर लग रहा है तो भी आप यहाँ पर सेम फॉर्मूला ही क्या करोगे, आप वहां पर यूज करोगे। मतलब ये हमारे पास एक्सियल है, मैं यहाँ पर एक्सियल यहाँ पर मैंने मेंशन किया हुआ है, ये हमारे पास क्या है, this is the axial capacity के बारे में हमने यहाँ पर बात की है, ठीक है। एक्सियल में हमारे पास दोनों चीज आती है, कंप्रेशन टेंशन दोनों आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। अब यहाँ पर मैं बोल रहा हूँ बोल्टेड कनेक्शन में हमने अल्टीमेट स्ट्रेंथ कंसिडर किया था हमारे पास बोल्ट का, लेकिन वेल्डेड कनेक्शन में हमने यहाँ पर यील्ड स्ट्रेंथ क्या किया, हमने यहाँ पर कंसिडर किया। तो मीनिंग क्या आप यहाँ पर समझिएगा, मीनिंग क्या आप यहाँ पर समझिएगा। देखो बोल्ट के बारे में बात कर रहा हूँ, बोल्ट के बारे में बात कर रहा हूँ तो बोल्ट का जो साइज है हमारे पास वो बहुत छोटा है, ठीक है। बोल्ट का अगर मैं यहाँ पर साइज के बारे में बात कर रहा हूँ तो बोल्ट का साइज हमारे पास क्या होगा, यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो ये जो साइज जो आ रहा है हमारे पास दो प्लेट्स के बीच में, ये हमारे पास क्या है, बहुत ज्यादा हमारे पास क्या है, इसकी लेंथ, इसका साइज जो भी है हमारे पास, ये बहुत ज्यादा आपको यहाँ पर छोटा आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। लेकिन अगर मैं लेंथ ऑफ दी हमारे पास वेल्डिंग के बारे में बात कर रहा हूँ, हमारे पास अगर मैं यहाँ पर लेंथ ऑफ दी, अगर मैं यहाँ पर वेल्डिंग के बारे में बात कर रहा हूँ तो ये वाली जो हमारे पास लेंथ ऑफ द वेल्ड जो होगा, है ना, ये जो हमारे पास लेंथ ऑफ द वेल्ड जो होगा हमारे पास, इसकी लेंथ और ये बोल्ट का जो लेंथ है इसमें बहुत ज्यादा डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। बोल्ट हमारे पास एक छोटा सा हमारे पास मेंबर है, लेकिन हम जब वेल्डिंग प्रोवाइड करते हैं तो लेंथ ऑफ द वेल्डिंग जो होता है हमारे पास वो बहुत ज्यादा होती है, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर, सिंस हमारे पास ये बहुत ही छोटा सा क्या हमारे पास मेंबर है, इसमें हमारे पास यील्ड स्ट्रेंथ से ऊपर अगर हम बात करेंगे अल्टीमेट स्ट्रेंथ तक भी हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर हम स्ट्रेसेस को अलाउ कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसके अंदर ना प्लास्टिक डिफॉर्मेशन आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि हमारे पास ये बहुत ही ज्यादा क्या है हमारे पास छोटा सा क्या हमारे पास मेंबर है। लेकिन अगर मैं यहाँ पर पूरे लेंथ के बारे में बात कर रहा हूँ तो हम यहाँ पर अल्टीमेट स्ट्रेंथ तक इसलिए नहीं जाते हैं, इसको सिर्फ हमने यहाँ पर यील्ड स्ट्रेंथ तक ही हमने यहाँ पर इसको लिमिट किया है। क्यों? क्योंकि इसकी लेंथ बहुत ज्यादा हमारे पास क्या है, यहाँ पर आपको बहुत ही हाई वैल्यू आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। इसके अंदर क्या आ सकता है हमारे पास, प्लास्टिक डिफॉर्मेशन आ सकता है हमारे पास। देखो आप सभी लोग को पता है हमारे पास यील्डिंग के बारे में बात कर रहा हूँ, यील्ड स्ट्रेस जो होता है हमारे पास, जैसे ही हमारे पास यील्ड स्ट्रेस को हमारे पास वैल्यू क्रॉस होती है, जैसे मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर एफ ई टू फिफ्टी ले रहा हूँ, ठीक है, मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ हमारे पास एफ ई टू फिफ्टी ले रहा हूँ, ठीक है, ये हमारे पास क्या है, this is the stress strain curve आप यहाँ पर देख रहे हो। तो मैं क्या बोल रहा हूँ, हमारे पास ये इस पे से आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। मैं बोल रहा हूँ जैसे ही यहाँ पर, जैसे ही यहाँ पर क्या हो रहा है हमारे पास, मैं बोल रहा हूँ जैसे ही यहाँ पर हमारे पास यील्ड स्ट्रेस की वैल्यू हमारे पास ये क्रॉस करेगा, हमारा जो मेंबर जो है वो किस में आ जाएगा हमारे पास, हमारा जो मेंबर जो है वो किस में आ जाएगा हमारे पास, प्लास्टिक रीजन में आ जाएगा। हमारा मेंबर किस में आ जाएगा हमारे पास, प्लास्टिक रीजन में आ जाएगा। प्लास्टिक रीजन में आ जाएगा मतलब क्या हो जाएगा हमारे पास, उसके शेप में वहां पर क्या होगा हमारे पास, चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन मैं क्या बोल रहा हूँ, हमारे पास बोल्ट एक बहुत ही छोटा सा हमारे पास मेंबर है, बोल्ट क्या हमारे पास बहुत छोटा सा हमारे पास मेंबर है। मैं बोल रहा हूँ इसके अंदर इलास्टिक रीजन को अगर क्रॉस करके अगर प्लास्टिक रीजन में भी आ गया तो भी हमारे पास इतनी सी लेंथ में हमें क्या ही समझ में आ रहा है कि वो हमारे पास प्लास्टिक डिफॉर्मेशन आ रही है कि इलास्टिक डिफॉर्मेशन आ रही है। इसलिए हम यहाँ पर क्या करते हैं, अगर मैं बोल्टेड के बारे में बात कर रहा हूँ तो हम यहाँ पर अल्टीमेट स्ट्रेस क्या करते हैं, हम यहाँ पर इसमें कंसिडर कर सकते हैं because of its small length. लेकिन अगर मैं यहाँ पर वेल्डिंग के बारे में बात करूं तो ये जो लेंथ जो है, ये लेंथ हमारे पास पूरे के पूरे हम क्या करते हैं प्लेट के विड्थ पे हम क्या करते हैं वेल्डिंग हम प्रोवाइड करते हैं। तो यहाँ पर अगर मैं इलास्टिक डिफॉर्मेशन को जैसी क्रॉस किया तो जो प्लास्टिक डिफॉर्मेशन है वो क्या होगा हमारे पास विजिबल रहेगा इसमें, ठीक है, कि हमारे पास जो वेल्ड जो है अपनी इलास्टिक कंडीशन को छोड़ के अब क्या हो गया हमारे पास प्लास्टिक कंडीशन में एंटर कर गया, तो वो क्या होगा हमारे पास, वो यहाँ पर विजिबल आपको देखने को मिलेगा। इसलिए कोड ने क्या किया है, बिकॉज इसकी लेंथ हमारे पास बहुत ज्यादा है, तो कोड ने वेल्डेड कनेक्शन में, कोड ने हमारे पास वेल्डेड कनेक्शन में क्या बोल के रखा है कि आप यहाँ पर सिर्फ कंसिडर करोगे किसकी, इसकी यील्ड स्ट्रेस को ही क्या करोगे आप यहाँ पर इसको कंसिडर करेंगे, इसमें आप यहाँ पर अल्टीमेट स्ट्रेस आप यहाँ पर कंसिडर नहीं करेंगे। सभी को समझ में आएगा? प्लीज यहाँ पर मुझे कमेंट करके बताइएगा। सभी लोग यहाँ पर मुझे कंसेप्ट आप लोगों का क्लियर हो गया, प्लीज मुझे यहाँ पर सभी लोग कमेंट करके बताएंगे। जो मैं यहाँ पर कंसेप्ट आप लोगों को बताया वो चीज आप लोगों को समझ में आई कि नहीं आई?
सभी लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे यार, है ना, सभी लोग यहाँ पर मुझे सर इन बोल्ट की साइज आप कितनी लंबी कर दोगे आप? बोल्ट यहाँ तो ऐसा नहीं है कि एक एक लेंथ से दूसरे लेंथ तक आप यहाँ पर, मतलब एक पूरे एंड से दूसरे एंड तक इतना बड़ा बोल्ट लेके आ गए, तो बोल्ट आप ज़्यादा ज़्यादा कितना ही आप वहाँ पर कर पाओगे, ठीक है। कुछ एमएम से आप ज़्यादा तो वहाँ पर आप लेंथ प्रोवाइड नहीं कर सकते, लेकिन वेल्डिंग आप बोल सकते हो कि हाँ भाई एक एंड से पूरे दूसरे एंड तक आपने क्या किया, वहाँ पर आपने वेल्डिंग प्रोवाइड की है, तो लेंथ ऑफ द वेल्डिंग बहुत ज़्यादा हो सकती है हमारे पास। लेकिन हमारे पास बोल्ट का जो साइज है वो कैसा है हमारे पास, बहुत ज़्यादा छोटा आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर डिजाइन स्ट्रेंथ के बारे में बात करूँ तो हमारे पास जो टेंसाइल या फिर हमारे पास जो कंप्रेसिव जो कैपेसिटी है उसकी वैल्यू कितनी होगी, F Y divided by gamma M W into L W into T के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। जिसमें अगर मैं बात करूँ हमारे पास एफ वाई क्या है, हमारे पास यील्ड स्ट्रेंथ है हमारे पास, मिनिमम ले लेना आप वेल्डिंग या फिर प्लेट जिसकी भी आएगी। गामा एम डब्ल्यू के बारे में बात करूं अगर मैं, गामा एम डब्ल्यू की वैल्यू हम जनरली हमेशा कंसिडर करते हैं कितना, 1.25। जब भी हमारे पास क्या हो यहाँ पर शॉप वेल्डिंग आपको यहाँ पर देखने को मिले, जब भी आपको यहाँ पर शॉप वेल्डिंग आपको यहाँ पर देखने को मिले, गामा एम डब्ल्यू की वैल्यू हम ले लेते हैं कितना, दैट इज 1.5। जब भी हम यहाँ पर फील्ड वेल्डिंग हम क्या करते हैं वहां पर हम प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। जब भी हम यहाँ पर फील्ड वेल्डिंग क्या करते हैं हम यहाँ पर प्रोवाइड करते हैं। तो मैंने बोला हमारे पास गामा एम डब्ल्यू की वैल्यू आप हमेशा 1.25 ले लीजिएगा जब भी हमारे पास शॉप वेल्ड हो, या फिर आप इसको ले सकते हैं 1.5 जब भी हमारे पास क्या हो यहाँ पर फील्ड वेल्ड आपको यहाँ पर देखने को मिले, ठीक है। जनरली हमेशा कुछ नहीं गिवन है तो आप हमेशा उसकी वैल्यू कितनी लोगे, आप यहाँ पर 1.25 ही आप यहाँ पर लेके चलेंगे। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे क्या, नेक्स्ट हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे दैट इज, नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करेंगे that is shear capacity of, next हम यहाँ पर बात करेंगे that is shear capacity of of हमारे पास butt weld, of butt weld, ठीक है। मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ हमारे पास, नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करने वाले हैं that is shear shear capacity of butt weld के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो मैं क्या बोल रहा हूँ हमारे पास, आप यहाँ पर सुनिएगा, ठीक है। मैं बोल रहा हूँ हमारे पास अगर मैं यहाँ पर shear capacity of butt weld के बारे में बात कर रहा हूँ, मतलब मैं यहाँ पर design shear strength of weld के बारे में अगर मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, तो ये कितना हो जाएगा हमारे पास, this will be equals to permissible shear stress into कितना होगा हमारे पास, इनटू होगा हमारे पास that is effective area, into कितना हो जाएगा हमारे पास दैट इज इफेक्टिव एरिया आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। परमिसिबल शियर स्ट्रेंथ, तो सबसे पहले शियर स्ट्रेंथ हम यहाँ पर देख लेते हैं। ये क्या था हमारे पास, एफ वाई की वैल्यू कितनी थी हमारे पास, एफ वाई, एफ वाई के वैल्यू के बारे में बात करूं तो ये क्या था हमारे पास, दिस वाज नोन एज हमारे पास हमारे पास एक्सियल कैपेसिटी। शियर कैपेसिटी के बारे में बात करूं तो जो भी हमारे पास टेंसाइल कैपेसिटी होती है उसको हम क्या करते हैं, रूट थ्री से हम क्या करते हैं यहाँ पर डिवाइड कर देते हैं। मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था कि जब भी आप सॉम पढ़ते हो तो वहां पर जब आप थ्योरी ऑफ फेलियर जब आप पढ़ते हैं, थ्योरी ऑफ फेलियर्स जब आप पढ़ते हैं तो वहां पर आप लोग थ्योरी ऑफ फेलियर्स में हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के हमारे पास टोटल सिक्स हमारे पास थ्योरी ऑफ फेलियर्स आपको देखने को मिलेगी। वहां पर अगर आप वहां पर वॉन माइसेस या फिर आपके पास जितने भी थ्योरी ऑफ फेलियर जब आप पढ़ोगे तो आप वहां पर देखिएगा हमारे पास जो शियर कैपेसिटी जो होती है हमारे पास मेंबर की, शियर कैपेसिटी जो होती है ये होती है हमारे पास that is point five seven times of हमारे पास क्या, दैट इज टेंसाइल कैपेसिटी। ये होती है हमारे पास पॉइंट फाइव सेवन टाइम्स ऑफ हमारे पास टेंसाइल कैपेसिटी। मतलब इसको मैं पॉइंट फाइव सेवन को मैं क्या लिख सकता हूँ, पॉइंट फाइव सेवन को मैं यहाँ पर अंडर रूट ऑफ मतलब डिवाइड बाय रूट थ्री में क्या कर सकता हूँ, यहाँ पर मैं इसको लिख सकता हूँ। तो शियर स्ट्रेंथ कितना होता है, tensile strength divide by root three. Permissible के बारे में बात करूँ मतलब यहाँ पर मैं पार्शियल फैक्टर ऑफ सेफ्टी से क्या कर दूंगा, इसको डिवाइड कर दूंगा। इफेक्टिव एरिया की वैल्यू कितनी, एल डब्ल्यू इंटू टी के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो ये क्या आ रहा है हमारे पास, दिस इज द हमारे पास डिजाइन शियर कैपेसिटी ऑफ हमारे पास बट वेल्ड आपको यहाँ पर देखने को मिला। This is the design shear capacity of butt weld आपको यहाँ पर देखने को मिला। यहां तक सभी को क्लियर है क्या? सभी लोग मुझे यहाँ पर कमेंट करके बताएंगे। यहां तक सभी लोग को क्लियर है क्या? सभी लोग यहां पर मुझे कमेंट करके बताएंगे। सभी को यहां तक क्लियर है? किसी को कुछ भी डाउट है तो आप लोग यहां पर मेरे से पूछ सकते हैं, ठीक है। आप में से किसी को कुछ भी डाउट है तो आप लोग यहां पर मेरे से पूछ सकते हैं। एक क्वेश्चन दूं, बनाओगे? अगर मैं क्वेश्चन दूंगा तो उसका आंसर बताओगे क्या? सभी लोग कमेंट करके बताएंगे। एक क्वेश्चन अगर हम देंगे तो उसका आंसर सभी लोग सॉल्व करके बताएंगे कितना आएगा, ठीक है। नोट डाउन करिएगा यहाँ पर सभी लोग, सभी लोग यहाँ पर नोट डाउन करिएगा। सभी लोग यहाँ पर एक क्वेश्चन दे रहा हूं, नोट डाउन करिएगा। क्वेश्चन है हमारे पास, a plate, a plate having thickness, a plate having thickness, having thickness 12 mm and width, and width 200 mm is joined by, is joined by, is joined by another plate, is joined by another plate, another plate of thickness, another plate of thickness 14 mm and of thickness 14 mm and 14 mm and 150 mm width, 150 mm width by a single by a single by a single V-shaped butt joint, by a single V-shaped butt joint, butt joint, ठीक है। क्वेश्चन एक बार पढ़ लीजिए। यहाँ पर बोल रहा है हमारे पास एक प्लेट है हमारे पास, उसकी थिकनेस कितनी है हमारे पास 12 mm और उसकी विड्थ कितनी है हमारे पास 200 mm, is joined by another plate of thickness कितनी हमारे पास that is 14 mm and width कितनी हमारे पास 150 mm, ठीक है। तो मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ हमारे पास एफ वाई की वैल्यू हमारे पास गिवन है, ठीक है। गिवन क्या है हमारे पास, गिवन डेटा हमारे पास गिवन है। यहाँ पर हमारे पास गिवन है कि एफ वाई की वैल्यू हमारे पास वेल्ड की गिवन है कितनी, <coughs> वेल्ड की अगर मैं बात करूँ तो इसकी वैल्यू गिवन है दैट इज 250 मेगापास्कल हमारे पास किसके लिए, वेल्ड मटेरियल के लिए, वेल्ड मटेरियल के लिए। और मैं बोल रहा हूँ हमारे पास इसकी वैल्यू हमारे पास गिवन है दैट इज 260 मेगापास्कल किसके लिए हमारे पास, दैट इज हमारे पास प्लेट्स के लिए, किसके लिए हमारे पास, दैट इज प्लेट्स के लिए। अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो एफ आई की वैल्यू कितनी गिवन है हमारे पास, 260 हमारे पास गिवन है, किसके लिए हमारे पास, प्लेट्स के लिए। मैं बोल रहा हूँ यहाँ पर द एक्सियल कैपेसिटी के बारे में बात कर रहा हूँ, the axial capacity, the axial capacity of, the axial capacity of the weld is is dash, ठीक है। मैं बोल रहा हूँ हमारे पास the axial capacity of the weld is कितना बोल रहा हूँ हमारे पास, that is dash kilo newton आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, इज डैश किलो न्यूटन आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। सभी लोग इसको यहाँ पर सॉल्व करेंगे, ठीक है। सारे के सारे स्टूडेंट यहाँ पर इसको सॉल्व करेंगे, जल्दी तुरंत इसको सॉल्व करना है, मुझे यहाँ पर आंसर बताना है आप लोग को, तुरंत इसको सॉल्व करना है और यहाँ पर मुझे आंसर बताना है इसका आंसर कितना आ रहा है। सभी लोग यहाँ पर इसको सॉल्व करेंगे, मुझे बताएंगे इसका आंसर यहाँ पर कितना आ रहा है। किलो न्यूटन में आपके पास पूछा गया, ठीक है, किलो न्यूटन में आपके पास यहाँ पर पूछा गया। सभी लोग इसको सॉल्व करेंगे, मुझे बताएंगे इसका आंसर यहाँ पर कितना आएगा।
चलिए प्रोसीड करते हैं यहाँ पर। तो बोला है हमारे पास इस क्वेश्चन में क्या बोला है हमारे पास, बोला है कि हमारे पास दो प्लेट है, ठीक है। इस क्वेश्चन में बोला है हमारे पास दो प्लेट है। पहली प्लेट की हमारे पास थिकनेस कितनी है, बारह एम एम, ठीक है। पहली प्लेट की हमारे पास थिकनेस है दैट इज ट्वेल्व एम एम आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। दूसरी प्लेट की जो थिकनेस आ रही है वो कितनी आ रही है हमारे पास, दूसरी प्लेट की हमारे पास थिकनेस आ रही है दैट इज फोर्टीन एम एम। दूसरी प्लेट की थिकनेस आ रही है हमारे पास कितनी, फोर्टीन एम एम आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और बोल रहा है हमने यहाँ पर इसमें जो वेल्डिंग जो प्रोवाइड किया है, हमने यहाँ पर इसमें वी शेप्ड क्या किया, हमने यहाँ पर वी हमने यहाँ पर शेप का हमने यहाँ पर ग्रूविंग हमने यहाँ पर की है, ठीक है। हमने यहाँ पर क्या प्रोवाइड किया है, हमने यहाँ पर इसमें वी शेप का क्या किया, हमने यहाँ पर ग्रूविंग प्रोवाइड किया है। और इसके ऊपर क्या कर देंगे हम यहाँ पर वेल्डिंग हम यहाँ पर प्रोवाइड कर देंगे। इसके ऊपर क्या करेंगे हम यहाँ पर वेल्डिंग हम यहाँ पर प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। सिमिलरली अगर मैं बात करूँ यहाँ पर, सिमिलरली अगर मैं बात करूँ ये दोनों प्लेट्स की अगर मैं विड्थ के बारे में बात करूँ तो 12 mm और कितना बोला हमारे पास विड्थ है हमारे पास दैट इज 200 mm। इसकी जो विड्थ है ये कितनी हमारे पास, ये है हमारे पास दैट इज 200 mm। और दूसरी जो हमारे पास विड्थ जो आ रही है ये कितनी आ रही है हमारे पास, ये आ रही है हमारे पास दैट इज 150 mm आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है, ठीक है। दूसरी जो प्लेट है हमारे पास इसकी विड्थ कितनी आ रही है हमारे पास, 150 mm आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो मैंने क्या बोला, दोनों को मैंने यहाँ पर वेल्डिंग प्रोवाइड किया है। तो ये क्या हमारे पास, दिस इज द वेल्डिंग मैंने यहाँ पर प्रोवाइड किया है, ठीक है। दिस इज द वेल्डिंग मैंने यहाँ पर प्रोवाइड की है, ठीक है। विजय का आंसर कितना आ रहा है, विजय का आंसर आ रहा है 300, अश्विन का आ रहा है 60, ठीक है। अंडर रूट थ्री की वैल्यू सर 1.73 होती है। अरे यार इधर देखो आप बेटा, डिवाइड किया ना मैंने यहाँ पर, मैंने यहाँ पर वन डिवाइडेड बाय रूट थ्री होगा। मैंने कितना बोला, point five times, point five seven times होता है, मतलब ये वन डिवाइडेड बाय रूट थ्री अगर आप करोगे मतलब one divided by one point seven one के आसपास होता है हमारे पास। तब आप देखिएगा तो समवेयर अराउंड आपके पास point five five, point five seven के आसपास आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। आप इसकी वैल्यू वन पॉइंट जो मैं बोला पॉइंट फाइव सेवन, आप उसको वन डिवाइडेड बाय रूट थ्री आप देखिएगा तब आपको वहां पर पॉइंट फाइव सेवन के आसपास वैल्यू मिलेगी आपको वहां पर, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे हमें क्या पूछा है, हमारे पास एक्सियल कैपेसिटी पूछा, मतलब यहाँ पर हमें निकालना है टी डी डब्ल्यू की वैल्यू। तो टी डी डब्ल्यू की वैल्यू हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास टी डी डब्ल्यू का, है ना। यहाँ पर अगर मैं फॉर्मूला के बारे में बात कर रहा हूँ तो टी डी डब्ल्यू की वैल्यू कितनी होती है, ये होती है हमारे पास that is F Y divided by gamma M W इंटू होगा हमारे पास इफेक्टिव, इफेक्टिव क्या होगा हमारे पास एरिया। तो एफ वाई की वैल्यू कितनी ले लेंगे हम यहाँ पर, एफ वाई की वैल्यू कितनी ले लेंगे हम यहाँ पर, एफ वाई की वैल्यू कितनी कंसीडर कर लेंगे, 250 लेंगे कि 260 लेंगे हम यहाँ पर, 250 लेंगे कि 260 लेंगे, हम यहाँ पर हमेशा मिनिमम वैल्यू लेंगे, ठीक है, हम हमेशा यहाँ पर मिनिमम वैल्यू लेंगे, क्योंकि एफ वाई की वैल्यू अगर कम तो हम यहाँ पर वेल्ड की स्ट्रेंथ को हम यहाँ पर कम कंसिडर कर रहे हैं, मतलब अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं, मतलब हम हमेशा सेफ साइड में रहना चाहते हैं। तो इसकी वैल्यू मैंने कंसिडर किया that is 250। Gamma M W की वैल्यू कितनी होती है हमारे पास, दैट इज 1.25, है ना। Length of the weld, length of the weld आप यहाँ पर इस डायग्राम में देखिए, लेंथ ऑफ द वेल्ड कितनी हो जाएगी हमारे पास, लेंथ ऑफ द वेल्ड के बारे में बात कर रहा हूँ तो ये हमारे पास है, this is the length of the weld, कितना आ रहा है हमारे पास 150 mm आपको यहाँ पर देखने को मिला। एल डब्ल्यू की वैल्यू कितनी आ रही है हमारे पास, 150 mm आपको यहाँ पर देखने को मिला, ठीक है। थिकनेस ऑफ दी हमारे पास इफेक्टिव थिकनेस के बारे में बात कर रहा हूँ तो ये क्या हो रहा है हमारे पास, सिंगल वी बोला है हमारे पास, मतलब कैसा पेनिट्रेशन है हमारे पास, पार्शियल पेनिट्रेशन है ये। पार्शियल पेनिट्रेशन में टी ई की वैल्यू मैंने आप लोगों को बोला था, ये होता है हमारे पास that is five by eight times of T minimum, ये होता है हमारे पास that is five by eight times of, ये होता है हमारे पास दैट इज टी मिनिमम. तो यहाँ पर अगर मैं बात कर रहा हूँ तो हमारे पास 150 फिफ्टी इंटू इफेक्टिव थिकनेस कितना हो जाएगा, five by eight times of हमारे पास टी मिनिमम, मतलब इसकी वैल्यू आ गई हमारे पास दैट इज 12 mm, इसकी वैल्यू आ गई हमारे पास दैट इज 12 mm के बराबर आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो जो भी अपने पास आंसर आएगा उसको आप यहाँ पर किलो न्यूटन में पूछा गया तो आप यहाँ पर इसको ten to the power minus three से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा। जो भी हमारे पास आंसर आ रहा है उसको आप ten to the power minus three से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा। मुझे यहाँ पर बताइएगा हमारे पास आंसर यहाँ पर कितना आ रहा है, कितना किलो न्यूटन आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है हमारे पास वैल्यू। यहाँ पर हमारे पास वैल्यू कितनी आ रही है, सभी लोग यहाँ पर मुझे सॉल्व करके बताएंगे, सभी लोग यहाँ पर मुझे सॉल्व करके बताएंगे। सुनील बोल रहे हैं सर 225 किलो न्यूटन, प्रांशु बोल रहे हैं 225, विजया भी बोल रहे हैं यहाँ पर 225 किलो न्यूटन। तो मैं यहाँ पर बात करूँ हमारे पास तो आंसर कितना होगा, जब इतने सारे स्टूडेंट बोल रहे हैं तो यहाँ पर उनकी बात मान लेते हैं, तो आंसर कितना होगा हमारे पास 225 kilo newton is the right answer, 225 kilo newton is the right answer आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। 225 किलो न्यूटन आपको यहाँ पर राइट आंसर आपको देखने को मिलेगा। सभी को क्लियर है यहाँ तक? चलिए अब यहाँ पर आप लोग समझिएगा कि आज से क्या होने वाला है, हमारे पास पेड बैच हमारे पास स्टार्ट होने वाला है। तो आप सभी लोग यहाँ पर देखेंगे, आप सभी लोग यहाँ पर देखेंगे कि हमारे पास अगर मैं कोर्स के बारे में बात करूँ तो आप यहाँ पर अड्डा 247 की वेबसाइट में अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आज से हमारा कॉन्केस्ट बैच यहाँ पर स्टार्ट होने वाला है। कॉन्केस्ट बैच में आज रात को साढ़े आठ बजे से बहुत ही एग्रेसिवली यहाँ पर हम स्टील स्ट्रक्चर्स हम यहाँ पर स्टार्ट करने वाले हैं। समवेयर अराउंड ट्वेल्व थाउजेंड का हमारे पास ये कोर्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। लेकिन हम क्या करेंगे यहाँ पर, अगर मैं यहाँ पर कोड यूज कर लूंगा कितना, अगर मैं यहाँ पर एंटर कूपन कोड अगर मैं यहाँ पर यूज किया दैट इज Y501, तो आप यहाँ पर जैसे ही अप्लाई करोगे तो आप यहाँ पर देखेगा कि हमारे पास नाइन ट्रिपल नाइन के आसपास आपको यहाँ पर कोर्स क्या हो जाएगा, आप यहाँ पर परचेस कर सकते हैं, ठीक है। तो सभी लोग को बता दूं कि आप सभी लोग यहाँ पर कोड को आप यहाँ पर जरूर से आप लोग यहाँ पर यूज कर लीजिएगा, ठीक है। आज रात को दैट इज 8:30 PM से क्या होने वाला है हमारे पास, 8:30 PM से अगर मैं बात करूँ तो हमारे पास स्टील स्ट्रक्चर्स यहाँ पर स्टार्ट होने वाला है रात को 8:30 बजे से, ठीक है। कॉन्केस्ट बैच आप सभी लोग एनरोल कर लो दैट इज Y501 से। यहाँ पर आप बहुत बढ़िया लेवल पे आप हमारे साथ पेड बैच की आप यहाँ पर तैयारी कर सकते हैं। सिर्फ यहाँ पर स्टील स्ट्रक्चर्स के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, ऑलरेडी यहाँ पर बहुत सारे सब्जेक्ट्स कवर हो चुके हैं मेजर मेजर, आप उसको रिकॉर्डेड फॉर्म में भी आप लोग वहाँ पर पूरा कंप्लीट क्या करोगे आप वहाँ पर देख सकते हो। पेड की बात बहुत ज़्यादा डिफरेंट है, ठीक है, यूट्यूब की बात काफ़ी ज़्यादा अलग है। पेड में आपको एग्रेसिवली हम हर एक टॉपिक को बहुत ज़्यादा टाइम देख के हम वहाँ पर पढ़ाते हैं। अगर मैं बात करूँ आरसीसी के बारे में बात करूँ तो मैंने मोर देन वहाँ पर अराउंड हंड्रेड के ऊपर मैंने आर्ट्स वहाँ पर मैंने पढ़ाए हुए हैं, तो आपको वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डीप में क्या कर सकते हो आप, वहाँ पर आप लोग का कंसेप्ट आप लोग का वहाँ पर क्लियर हो जाएगा, ठीक है। बाकी यूट्यूब में अगर मैं बात करूँ तो यूट्यूब में भी हम लोग पढ़ते हैं, लेकिन कोई भी टॉपिक को हम बहुत ज़्यादा डीप में नहीं जा सकते, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन हम वहाँ पर यो प्रैक्टिस नहीं कर पाते because of the time limitations, but paid में ऐसा कुछ नहीं है। एंड अभी यहाँ पर आपके पास इस बैच में अगर मैं बात करूँगा तो यहाँ पर आपके पास यहाँ पर प्रैक्टिस सीरीज भी यहाँ पर स्टार्ट होने वाली है। हर एक सब्जेक्ट का बहुत ज़्यादा एग्रेसिवली हम यहाँ पर प्रैक्टिस भी करने वाले हैं, तो बिल्कुल मिस मत करिएगा, सभी लोग ये वाला कोड यूज़ कर लीजिएगा और बहुत ही बढ़िया लेवल पे आप लोग यहाँ पर आ, क्या कर सकते हैं, दैट इज एनरोल कर सकते हैं हमारी बैच में, ठीक है। चलो फिर bye bye everyone, take care, see ya.